हेलो एवरीवन, kaddupyazwala, कद्दू प्याज वाले की रेसिपी बना रहे हैं। कद्दू प्याज वाला जो बनाते हैं बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। और चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये 500 ग्राम हमने कद्दू लिया है और इसको धो के रख लिया है अच्छी तरह से। और इसमें जो ऊपर गूदा लगा हुआ है उसको निकालेंगे नहीं। जो रेशे हैं बहुत फ़ायदे करते हैं इसमें, फाइबर जो कद्दू में होता है। इस तरह से हम कद्दू को काट रहे हैं और कद्दू को छीला नहीं है क्योंकि इसके जो छिलके हैं बहुत सॉफ्ट हैं, इसलिए हम आपको दिखा रहे हैं उंगली से दबा के नाखून से कि हाँ सॉफ्ट है बिल्कुल। और काटते जा रहे हैं कद्दू। कद्दू जो प्याज वाला होता है बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इसमें मसाले भी जो डलते हैं बहुत ही अच्छे डलते हैं। ये कद्दू हमने काट के रख लिया है और कढ़ाई को गैस पर गर्म करने के लिए रख दिया है। और कढ़ाई गर्म हो रही है। ये सारे मसाले लिए हैं हमने, हल्दी, मिर्चा, धनिया, मेथी, जीरा, प्याज दो रफली चॉप किए हुए हैं और गरम मसाला है, खटाई है, ये सारी चीज़ें ली हैं। और कढ़ाई गर्म होते ही हम तेल डाल रहे हैं। हमने दो टेबल स्पून तेल डाला है और तेल गर्म होते ही मैथी दाना डाल दिया आधा चम्मच। कद्दू में मैथी दाना तो ज़रूर डलता है। और ये हमने जीरा लिया है एक चम्मच, ये डाल दिया है। और एक पिंच करीब ये हींग डाल दिए। और रफली चॉप किए दो प्याज हैं, ये डाल दिया है। और प्याज को भूनना नहीं है, बस इसी तरह से एक दो सेकंड के लिए चला लेंगे। अब ये हल्दी पाउडर आधा चम्मच और धनिया पाउडर ये एक चम्मच डाला है। लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच। इस तरह से सूखे मसाले डालते जा रहे हैं। और ये कसूरी मेथी एक चम्मच लिए, इसको हाथ में क्रश कर लिया है और ये डाल दिए। और मसाले को भून रहे हैं, अच्छी तरह से भुन जाएंगे, चलाते रहेंगे। एक दो सेकंड तक इनको चलाया है। और कद्दू जो कटा हुआ है वो डाल रहे हैं। और कद्दू को मसाले में मिलाएंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे। और नमक डाल रहे हैं, पहले स्वाद अनुसार नमक डालना है, तो एक टीस्पून हमने नमक डाला है। आप हमारे चैनल Veggie India पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ये हम मसाले में कद्दू को मिला रहे हैं, अब चला रहे हैं, अच्छी तरह से मसाला मिल जाएगा और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। कद्दू जो प्याज वाला बनाते हैं, ये मसाला अच्छी तरह से मिलाते जा रहे हैं।
और पानी डाल रहे हैं अब। ये पानी इसमें डालना ज़रूरी है। सौ ग्राम करीब पानी डाला है, छोटा एक गिलास है, बहुत छोटा, और ढक दिया है। पाँच छः मिनट के लिए हमने ढक के पकाएंगे और फ्लेम को हमने मीडियम से भी कम रखा है। और पाँच छः मिनट हो चुके हैं, खोल के देख रहे हैं कद्दू को, बॉईल हो रहा है अभी अच्छी तरह से। आपको हमारे प्याज वाले कद्दू की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आप बनाइए ज़रूर, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स ज़रूर करिए। और ये हम अमचूर पाउडर डाल रहे हैं एक चम्मच, और ये बहुत ही स्वादिष्ट बन रहा है। और गरम मसाला आधी चम्मच डाला है और दो मिनट तक फिर ढक के पकाएंगे, जिससे कि इसमें गरम मसाले की सुगंध आ जाएगी और खटाई भी अच्छी तरह से मिल जाएगी। अब खोल लिया हमने दो मिनट बाद, अब मिला रहे हैं खटाई और ये गरम मसाले को अच्छी तरह से। आप कलर देखिए सब्जी का कितना अच्छा है, जैसी देखने में लग रही वैसे ही खाने में है। गैस को बंद कर दिया है हमने और हरे धनिया मिला रहे हैं। ये पत्ती कटी हुई बारीक हरे धनिया की ये डाल दी है। अब चल मिला लेते हैं अच्छी तरह से और बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है। आप ट्राई करिए, बनाइए ज़रूर और फिर बताइए कमेंट्स करके कि जो हमने कद्दू बनाया है प्याज वाला, वो उसकी रेसिपी आपको कैसी लगी। इस तरह से अब हमने कद्दू कढ़ाई को उतार लिया है और कद्दू को हम प्लेट में सब्जी को परोस परोस रहे हैं। प्याज अलग से ही दिख रहा है, इतना रफली चॉप किया जाता है कि बहुत अच्छा लगता है। हमने परोस लिया है प्लेट में और गरम गरम रोटी के साथ, पराठे के साथ, सभी के साथ अच्छा लगता है। चावल के साथ खाइए अकेला, बहुत ही अच्छा लगता है। हरे धनिया से हमने गार्निश कर लिया है। लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स ज़रूर करिए आप, और बनाइए ज़रूर, बना के कमेंट्स करिए और बताइए। धन्यवाद।